माही गुमसुम सी कमरे की खिड़की पर बैठी थी कि तभी उसके ऊपर कुछ गिरता हुआ महसूस होता है। वो चौंक कर देखती है तो उसके सिर पर ढेर सारा सिंदूर फैला हुआ था, जो कि पीछे खड़े प्रेम ने डाला था।
बुरा ना मानो, होली है भाई, होली है। <laughs>
प्रेम, तुम भी ना, मैं बस अभी नहा कर आई थी, सारे कपड़े खराब कर दिए तुमने। रुको, तुम्हें अभी मजा चखाती हूँ। और माही प्रेम का हाथ खींचकर अपना लाल हो चुका सिर उसके सीने से पोंछती है। ये देख प्रेम हंसता हुआ उसे धकेल कर पूरे कमरे में इधर उधर भागने लगता है।
<laughs> पकड़ो मुझे, पकड़ो पकड़ो। <laughs>
बहुत तंग करते हो तुम मुझे प्रेम, मैं तुम्हें आज छोड़ूंगी नहीं। रुको, तुम इधर आओ, बहुत तंग करते हो। और माही प्रेम के पीछे भागने लगती है। दोनों की हंसी से कमरा गूंज रहा था कि तभी अंतरा वहां से गुजरती है तो माही को कमरे में अकेले ही भागते हुए देखती है। वहां प्रेम नहीं था। माही की दीवानगी इस हद तक बढ़ता देख अंतरा परेशान होकर सरबजीत तक जाती है। आप एकदम सही थे, हमें माही के अच्छे के लिए सोचना ही चाहिए। समाज क्या कहेगा और लोग हमें क्या कहेंगे, आखिर इससे थोड़ी ही हमारी बच्ची की जिंदगी कटेगी। आप आज ही गौरव से बात करिए। सरबजीत अंतरा की ममता देख उसे सीने से लगा लेता है और उस दिन जैसे ही गौरव घर में आता है, सरबजीत उसे अपने कमरे में बुलाता है।
बेटा, प्रेम के जाने के बाद बूढ़े माँ बाप का सहारा तुम ही बने हो, मगर हमें बस एक शिकायत है। शिकायत कैसी बाबा? इतना सब करने पर भी तुम प्रेम नहीं बन सके, वो जगह तुम नहीं ले सकते हो, क्योंकि मैं सच जान गया हूँ।
ये सुन गौरव थोड़ा घबरा जाता है।
आप इतनी गोलमोल बातें कर मेरा मन बैठा रहे हैं। आप आराम करिए, शायद मुझे चलना चाहिए।
और गौरव जैसे ही जाने लगता है तभी सरबजीत पीछे से चिल्लाता है,
हमारी बेटी माही से शादी करोगे क्या गौरव?
गौरव के कदम रुक गए थे। वो ये सुनकर बहुत खुश होता है।
माही भाभी को अपनाने में मुझे बड़ी खुशी होगी बाबा।
और वो माही के कमरे में जाता है। वो अभी भी ख्यालों में खोई हुई प्रेम के पीछे दौड़ रही थी, तभी गौरव उसे पीछे से थाम लेता है। आ गए ना तुम, जानती थी तुम्हें तो आना ही था। अब हमें मिलने से कोई भी नहीं रोक सकता, ये जमाना भी नहीं।
हाँ माही, अब हमें मिलने से कोई भी नहीं रोक सकता है।
और गौरव माही को जैसे ही बाहों में और थामता है, माही उसका चेहरा देख लेती है। तुम गौरव, तुम ये क्या कर रहे हो? दूर हटो मुझसे। माही गौरव को धकेल कर उसे एक तमाचा लगाती है। जानते हो ना मैं भाभी हूँ तुम्हारी।
नहीं माही, कुछ रिश्तों का दफन हो जाना ही बेहतर है। तुम और मैं अब जिंदगी की नई शुरुआत करने वाले हैं।
अंतरा और सरबजीत भी आ जाते हैं।
मैंने और तेरे पापा ने तेरी और गौरव की शादी करने का फैसला किया है और वो शादी भी दो दिन बाद ही होगी। माही की तो मानो दुनिया एकदम ही सुन्न पड़ गई थी। घर में जहाँ शादी का माहौल था वहीं माही एक लाश की तरह पड़ी थी। ना उसके चेहरे पर खुशी थी ना गम, बस एक सवाल था। माँ, ये सब आप क्यों कर रहे हो? जब प्रेम वापस आएगा और मुझे किसी और के साथ देखेगा तो मैं क्या मुंह दिखाऊंगी उसे? माही होश में आ, प्रेम मर चुका है, अब वो नहीं लौट कर आएगा, कभी नहीं। और मेरी बच्ची, तेरी पूरी जिंदगी बची है, प्रेम के जाने से वो खत्म नहीं होगी। तुझे गौरव के साथ नया जीवन शुरू करना ही होगा। माही की बात कोई भी नहीं मानता है। वो कमरे में जाती है और दरवाजा लगा लेती है। प्रेम, मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ, सिर्फ तुम्हारी। और माही टेबल पर रखे चाकू को कलाई पर लगाकर आईने के सामने बैठ जाती है। तुम यहीं कहीं हो, जानती हूँ, या तो सामने आओ वरना मैं तुम तक आती हूँ।
पता है माही, तुम्हारे इसी पागलपन की वजह से मैंने तुम्हें चुना था। याद है तुम्हें हमारी पहली मुलाकात?
अरे प्रेम, तुमने उसे जाने क्यों दिया? ओए चोर, रुक रुक, तुझे तो मैं बताती हूँ।
अरे माही, ले जाने दो उसे, उसमें इतना कुछ खास सामान और पैसे नहीं है।
ऐसे कैसे ले जाने दो? ए रुक! और माही उस चोर के पीछे तूफान की तरह दौड़ने लगी थी। तभी पास पड़े पत्थर को निशाना बनाकर वो उसके पांव पर मारती है और वो गिर जाता है। हाँ, बड़ा आया चोर कहीं का। दोबारा मेरे प्रेम की चीजों पर नजर मारी ना तो मैं इसी पत्थर से आंखें फोड़ दूंगी। माही उससे पर्स लेकर लौटती है। लो प्रेम, तुम्हारी अमानत।
तुम पागल वागल हो क्या लड़की? एक खाली पर्स के लिए इतना भागी और वो हमला कर देता तो?
कर देता तो तुम थे ना मुझे बचाने के लिए हर हमले से। और किसने कहा ये पर्स खाली है? देखो, इसमें तुम्हारे माँ बाबा की तस्वीर है, दुनिया की सबसे कीमती चीज। अब चलो घर चलो। प्रेम एकटक बस माही की ओर देख रहा था। प्रेम को याद कर माही रोने लगी थी। आखिर माही के आंसू निकल ही गए।
और फिर मैंने तुम्हें चुना। जो लड़की मेरे लिए इतना पागल हो सकती है, आज वो अपनी जान देने की सोच रही है। आंखें बंद कर महसूस करो माही मुझे, और ढूंढो मुझे। जब मैं मिल जाऊंगा तो अपनी जिंदगी फिर से साथ जिएंगे।
माही चाकू छोड़ देती है और धीरे धीरे शादी की तैयारी बढ़ती जाती है। तभी घर में कमला और विमला आती हैं। उन्हें देख अंतरा का पारा खुद ब खुद चढ़ जाता है। देखिए बहन जी, अगर आपको कोई चुपती बात करनी है तो प्लीज यहाँ से चली जाइए। शादी के बाद मैं खुद आऊंगी आप सबके तानों का जवाब देने, पर अभी नहीं।
नहीं अंतरा, हम लोग हर वक्त जुबान से आग निकालें ये जरूरी नहीं। हम दोनों तो यहाँ अपनी माही को तैयार करने आए हैं।
अंतरा, तूने इस मोहल्ले में एक मिसाल कायम की है और अब देखना बदलाव की पहचान तुझसे ही होगी। एक विधवा बहू को बेटी बनाकर फिर से suhagan करना नमन है तेरे आगे अंतरा।
अंतरा अपना ये मान देख रो देती है, तभी गौरव आता है।
माँ बाबा, मैं ये शादी एक शर्त पर करूंगा, अगर आपको मंजूर है तभी मैं घोड़ी चढ़ूंगा। क्या हुआ गौरव बेटा, हमसे कोई भूल हुई क्या जो ध्यान नहीं रही? शर्त? कैसी शर्त? शादी वाले दिन ऐसी बात करना। माही और मेरी शादी के बाद माही मेरी पत्नी यानी मेरे घर की शोभा बनेगी, मगर आप दोनों का क्या? तो मैं चाहता हूँ कि शादी के बाद मैं माही के साथ यही यानी आप दोनों के साथ रहूं, आपका बेटा बनकर।
ये सुनते ही अंतरा और सरबजीत की आंखें भर आईं।
बेटा मैं क्या बोलूं, तूने एक बेसहारे माँ बाप का सहारा बनकर सबका जीवन सुधारा है। भगवान माही के जीवन का ये प्रेम हमेशा बनाए रखे। तो बाबा मैं तैयार भी यही हो जाता हूँ।
और गौरव घर के कमरे में दूल्हा बनने के लिए जाता है। वहाँ आईने के सामने दुल्हन बन रही माही को कमला और विमला तैयार कर रहे थे। तभी कमला विमला को कुछ इशारा करती है और विमला मुस्कुराते हुए माही के कान में खुसफुस करती है और माही को दुल्हन बनाकर दोनों बाहर चली जाती हैं। उधर गौरव तैयार होकर आईने में खुद को निहारता है।
प्रेम भाई, मुझे माफ करना, तुम्हारी जगह मैं कभी नहीं ले सकता था, इसीलिए मुझे तुम्हें ही जगह से साफ करना पड़ा। <laughs> मैं थक गया था माही को माही भाभी बोलते हुए। मुझे तकलीफ होती थी जब तुम्हारी इतनी सुंदर बीवी तुमसे चिपक कर रहती थी और मैं बस दूर खड़ा होकर हाथ मलता रह जाता था। जब भी मैं माही को सोता देखता था तो सोचता था कि मैं कब इसके बाल संवारूंगा। धीरे धीरे माही मेरा पागलपन जुनून बनती चली गई और फिर बारी थी तुम्हारी प्रेम। खैर, रात गई बात गई और बची हुई रातें बस माही और मेरी हैं। जच रहा है दूल्हे के लिबास में तू तो गौरव।
और फिर गौरव मंडप में जाता है। कमला विमला भी माही को लेकर आने लगती हैं। माही सामने जलती आग देखती है, फिर पंडित देखती है, अंतरा और सरबजीत के चेहरे की ओर देखती है और फिर दूल्हे बने गौरव को देखती है। ये देख माही का गुबार फूट पड़ता है और वो जोर जोर से विलाप कर अपनी चूड़ियां तोड़ने लगती है। क्यों चले गए प्रेम तुम? क्यों इसी सात फेरों पर कसम खाई थी ना? यही हवन की अग्नि थी ना जिसमें अपने वादों को तपाया था तुमने, तो फिर वो हवन की अग्नि चिता की आग में कैसे बदल गई? क्या हो गया ये हमारे साथ?
मेरी बच्ची उठ जा, आज तेरी जिंदगी की नई शुरुआत है, ऐसे नहीं करते हैं, उठ जल्दी उठ मेरी बच्ची। और माही जैसे ही उठती है, कमला और विमला अंतरा को थाम लेती हैं और माही दौड़कर अपने कमरे में जाकर दरवाजा बंद कर लेती है। ये क्या कर रही हो तुम दोनों?
अंतरा, तुझे जो ठीक लगा तूने किया, अब हमें जो सही लग रहा है हम बस वो कर रहे हैं। माही को कुछ देर अकेला छोड़ दो बस।
हटो, सब दूर हटो। शादी के दिन ये सब क्या कर रही है माही? मैं भी उसे लेकर आता हूँ।
और गौरव जाकर दरवाजा तोड़ता है तो देखता है कि माही वहाँ थी ही नहीं, वो खिड़की से भाग चुकी थी। ये देख गौरव खुद पर से काबू खो चुका था। किसी चीज की तलाश में माही निकल पड़ी थी। कमला और विमला एक दूसरे की ओर देखकर मुस्कुराती हैं और वहां से चली जाती हैं।
काम हो ही गया आखिर। हाँ कमला, अंतरा तो कभी ये बात समझ ही नहीं सकती थी, बेटी के प्रेम में अंधी जो हो रही थी।
कमला के इशारे को पाते ही विमला माही के कान के पास जाती है।
बेटी ये शादी मत कर, भाग जा यहाँ से और खुद ढूंढ तुझे क्या चाहिए। गौरव सही लड़का नहीं है, घर के बाहर उसे हमने आज फोन पे बातें करते हुए सुना था। वो कह रहा था माही को तो हासिल करके ही रहेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। हमें कुछ तो गड़बड़ लग रही है, तू भाग जा यहाँ से माही।
माही दुल्हन के जोड़े में सड़क पर भटक रही थी। सब लोग माही को घूर रहे थे। मेरा मन कहता है कि तुम गए नहीं हो प्रेम, और मैं तुम्हें ढूंढ कर रहूंगी। और चलते चलते माही बेहोश हो जाती है। कुछ लोग माही को उठाकर ले जाते हैं। उधर सरबजीत के घर में फिर से मातम छा गया था। पहले बेटा मर गया और अब बहू भाग गई थी। दुनिया चील कौए की तरह नोचने को उतावली हो रही थी। गौरव भी भड़का हुआ था।
ये माही ने सही नहीं किया बाबा, अब मेरी क्या इज्जत बचेगी? I am bloody army man, मेरी भी इज्जत है जिसे उछाल कर चली गई आपकी लाडली माही।
बेचारे अंतरा और सरबजीत सिर नीचे झुकाकर चुपचाप गौरव की बातें सुन लेते हैं। तभी दरवाजे पर दस्तक होती है।
लो आ गया कोई और मेहमान भी, काश आपकी लाडली लौट कर आ जाए बस।
गौरव दरवाजा खोलता है और जैसे ही वो सामने देखता है वहां और कोई नहीं, प्रेम खड़ा था। एकदम खराब हालत नजर आ रही थी प्रेम की। बड़े बाल बिखरे से, फटे कपड़े। प्रेम बेटा।
माँ।
और ये कहकर प्रेम बेहोश हो जाता है। अब देखिए आखिर मौत के मुंह से प्रेम लौटकर कैसे आया है। और कहानी में जहां कमला और विमला मोहल्ले की दो चुगलखोर आंटी होने के बावजूद माही का भला करती हैं, वैसे ही कुछ पड़ोसी सुख दुख में साथ जरूर देते हैं। सुहाग कहानी का आखिरी भाग देखने के लिए यहीं लौटिएगा kaka tv पर। Thanks for watching.